Welcome to Unique Web School. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरह से आपका जो साइट है उसको google search console में सबमिट करना है, ठीक है। तो हमारा जो ये वेबसाइट है इसको हम लोग google search console में इस वीडियो में सबमिट करना देखेंगे। ये हमारा वेबसाइट ये अभी तक google search console में सबमिट नहीं है, तो किस तरह से इसको google search console में सबमिट करना है वो हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहले हम लोग इस वेबसाइट की जाएंगे डैशबोर्ड में। वेबसाइट के डैशबोर्ड में आने के बाद आपको यहाँ पर सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर रीडिंग ऑप्शन में जाना होगा, ठीक है। रीडिंग ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पर देख सकते हो सर्च इंजन विजिबिलिटी, ये अगर आपका टिक मार्क है तो आपको ये टिक मार्क हटा देना चाहिए, क्योंकि अगर यहाँ पर टिक मार्क रहेगा तो आपका साइट कभी भी google search console में इंडेक्स नहीं होगा, ठीक है। ये है सर्च इंजन विजिबिलिटी, तो इसको आ, हटा देना है। उसके बाद यहाँ पर सेव चेंज में क्लिक करना है। आपका साइट में ये टिक मार्क नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हम लोग गूगल में जाएंगे और यहाँ पर हम लोग सर्च करेंगे वेबमास्टर टूल लिखकर यहाँ पर अगर हम सर्च करते हैं तो हमारे सामने ये जो google search console का टूल है वो ओपन हो जाएगा। तो इस वेबसाइट में हम लोगों को जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों को जाना है। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर आपको improve your performance on Google search दिखाई देगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर स्टार्ट नाउ बटन में क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पर स्टार्ट नाउ बटन में क्लिक करता हूँ। ओके, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर welcome to Google search console. तो यहाँ पर आपका जो डोमेन नेम है उसको यहाँ पर देना है। अगर आप यहाँ पर क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पर आपका जो यूआरएल, फुल यूआरएल यहाँ पर देना है। Only URL under enter submitted only under specific protocol allow multiple verification method. तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर अगर डोमेन देते हो तो यहाँ पर ऑल यूआरएल, ऑल सब डोमेन सब कुछ यहाँ पर ले लेगा, ठीक है। रिक्वायर्ड डीएनएस वेरिफिकेशन, तो हम लोग यहाँ पर इस यूआरएल में देंगे क्योंकि यहाँ पर मल्टीपल वेरिफिकेशन मेथड है और यहाँ पर सब डोमेन नहीं लेगा, ठीक है। तो हमारा अगर कोई सब डोमेन है मेरा वेबसाइट का अंडर डेवलप है तो उसको ये पीस नहीं करेगा, ये इंडेक्स नहीं करेगा। लेकिन यहाँ पर अगर हम लोग सबमिट करते हैं तो हमारा जो सब डोमेन हम लोग इस डोमेन से बना रखे हैं वो सब कुछ यहाँ पर ले लेगा। तो हम लोग वो नहीं चाहते हैं, इसलिए हम लोग इस ऑप्शन में हमारा साइट को सबमिट करेंगे। तो हमारा जो वेबसाइट है उसको हम लोग यहाँ से कॉपी कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारा जो फुल यूआरएल है उसको हम लोग यहाँ से दे देंगे। उसके बाद हम लोग यहाँ से कंटिन्यू बटन में क्लिक कर देंगे। यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक करते हैं। यहाँ पर देख सकते हो चेकिंग वेरिफिकेशन, तो हम लोगों का वेरिफिकेशन करना होगा। तो हम लोग देखेंगे वेरिफिकेशन मेथड यहाँ पर आ, क्या है। सबसे पहले एच टी एम एल फाइल, तो अगर आप एच टी एम एल फाइल से वेरिफिकेशन करना चाहते हो तो सबसे पहले ये जो एच टी एम एल फाइल इसको डाउनलोड करना होगा। डाउनलोड करने के बाद आपका सी पैनल में जाना होगा। सी पैनल में जाने के बाद यहाँ पर आपका डोमेन में और पब्लिक एच टी एम एल में इस फाइल को अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पर वेरिफिकेशन में अगर क्लिक करते हो तो आपका साइट वेरिफिकेशन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद एच टी एम एल टैग, अगर आप इस टैग को यहाँ पर इस टैग को आपका हेड, हेड सेक्शन में, हेड सेक्शन के अंदर इसको रखते हो तो उसके बाद यहाँ पर वेरिफिकेशन करते हो तो आपको वेरिफिकेशन हो जाएगा। उसके बाद गूगल एनालिटिक्स में से वेरिफिकेशन कर सकते हो। अगर आपका साइट ऑलरेडी गूगल एनालिटिक्स में कनेक्टेड है तो आप लोग यहाँ से सिंपली वेरीफाई में क्लिक करना है तो आपका साइट वेरीफाई हो जाएगा। लेकिन मेरा साइट गूगल एनालिटिक्स में कनेक्टेड नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर गूगल टैग मैनेजर देकर भी आप लोग वेरिफिकेशन कर सकते हो। डोमेन नेम प्रोवाइडर देकर भी आप लोग यहाँ से वेरिफिकेशन कर सकते हो, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर एच टी एम एल टैग देकर हम लोग इसको वेरिफिकेशन करेंगे। तो एच टी एम एल टैग को यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, आपका साइट में आना है। आपका साइट में आने के बाद यहाँ पर आपको जाना है अपीयरेंस और थीम फाइल एडिटर में जाना है, ठीक है। थीम फाइल एडिटर में जाने के बाद आपको जाना है हेडर डॉट पी एस पी में। यहाँ पर आपका हेडर डॉट पी एस पी है। हेडर डॉट पी एस पी में आने के बाद यहाँ पर हेड टैग के अंदर यहाँ से आपको पेस्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर अपडेट फाइल में क्लिक करके इसको अपडेट करना है। उसके बाद यहाँ पर वेरिफिकेशन में क्लिक करना है। लेकिन हम लोग यहाँ पर थीम सेक्शन में नहीं देंगे क्योंकि हम लोग अगर चाहे तो थीम को चेंज भी कर सकते हैं। हम लोग इस थीम को अगर नहीं, अभी हम लोग जनरेट पेज थीम यूज़ कर रहे हैं, बाद में हम लोग जनरेट पेज थीम नहीं भी यूज़ कर सकते हैं, इसलिए हम लोग यहाँ पर नहीं देंगे। हम लोग देंगे हमारा जो एसईओ प्लगइन है रैंक मैथ, इसको हम लोग हमेशा ही यूज़ करेंगे, इसलिए हम लोग एसईओ प्लगइन रैंक मैथ के थ्रू हम लोग इसको वेरिफिकेशन करेंगे। इसके लिए हम लोग जनरल सेटिंग ऑप्शन में जाएंगे, यहाँ से लीव करते हैं।
ठीक है? जनरल सेक्शन में ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पर आप लोग दिखाई देगा वेब मास्टर टूल, यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर google search console का ऑप्शन है, यहाँ पर हम लोग हमारा एच टी एम एल टैग को पेस्ट कर देंगे। उसके बाद हम लोग यहाँ से सेव चेंज में क्लिक कर देते हैं। ओके, तो हमारा जो गूगल एनालिटिक्स का वेरिफिकेशन एच टी एम एल टैग है वो यहाँ पर आ गया है। ठीक है, उसके बाद हम लोग यहाँ से यहाँ से वेरीफाई बटन में क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर हम लोग वेरीफाई बटन में क्लिक करते हैं और ये हमारा चेकिंग होगा। उसके बाद हमारा जो ओनरशिप है वो वेरीफाई हो गया है। देख सकते हो ownership verified, H T M L tag देकर हम लोग वेरीफाई किया है। उसके बाद यहाँ पर गो टू प्रॉपर्टी, तो हमारा जो डोमेन सेक्शन है वहाँ पर हम लोग आ जाएंगे और हम लोग यहाँ से हम लोग हमारा जो साइट है उसको मैनेज कर सकते हैं। Welcome to Google search console, start में क्लिक करते हैं, इसको ओके करते हैं। यहाँ से आप लोग देख सकते हो हमारा साइट है। अगर आप और भी साइट को ऐड करना चाहते हो एडिट प्रॉपर्टी में क्लिक करके ऐड कर सकते हो। ठीक है, तो साइट तो हमारा google search console में ऐड हो चुका है, लेकिन हम लोगों को क्या करना होगा, हम लोगों का साइट में कोई भी डाटा नहीं है। तो सबसे पहले हम लोगों को क्या करना होगा, हम लोगों को हमारा जो साइट मैप है उसको प्रॉपरली यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो साइट मैप किस तरह से अपलोड करते हैं और किस तरह से यहाँ पर सबमिट करते हैं, तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा इंडेक्स के अंदर पेज और साइट मैप। तो आपको यहाँ पर साइट मैप में क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर साइट मैप में क्लिक करता हूँ और आपका जो साइट मैप का यूआरएल है वो आपको यहाँ पर देना है। तो मैं क्या करूँगा, मेरा जो साइट मैप है उसको मैं ओपन करूँगा। मैं रैंक मैथ का साइट मैप यूज़ कर रहा हूँ। आप लोग जो प्लगइन का साइट मैप यूज़ करते हो उस प्लगइन का प्लगइन में जाइए। जाने के बाद आपका साइट मैप को यहाँ पर ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपको जो आपका डोमेन स्लैश उसके बाद जो लिंक है उसको क्लिक करना है, क्योंकि यहाँ पर कॉपी करना है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपका जो डोमेन नेम है वो ऑलरेडी है। उसके बाद हमारा लास्ट में साइट का यूआरएल है, ये हमारा साइट का सॉरी क्या बोलते हैं, साइट का साइट मैप है। ठीक है, उसके बाद हम लोग यहाँ से इसको सबमिट कर देंगे। यहाँ से सबमिट कर देते हैं तो हमारा साइट मैप है वो सक्सेसफुली यहाँ पर सबमिट हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हो हमारा जो प्रॉब्लम यहाँ पर शो हो रहा है, लेकिन एक कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ये बाद में हमारा फिक्स्ड हो जाएगा। इसको रिलोड करते हैं तो बाद में हमारा यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो टाइप अननोन और सबमिट सबमिटेड यहाँ पर है और स्टेटस ये कुछ मिनट के बाद ये ठीक हो जाएगा। ठीक है, और हमारा कितना यूआरएल को ये डिस्कवर किया है वो यहाँ पर शो होगा। ठीक है, तो इसी तरह से आपका जो साइट है उसको google webmaster tools में सबमिट करना है और यहाँ पर आपको साइट मैप भी सबमिट करना है। उसके बाद आपका साइट गूगल में लाइव हो जाएगा। ठीक है, तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारा Unique Web School को सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहिए। थैंक्स.